चलिए दर्शकों को सीधे लेकर चलते हैं kedarnath धाम, जहां cm yogi adityanath पहुंचे हुए हैं। ये देखिए cm yogi adityanath, आप देख सकते हैं नंदी को शॉल उड़ाते हुए आप देख सकते हैं kedarnath धाम में cm yogi, आप देख सकते हैं। ये आप देखिए cm yogi adityanath पहुंचे हुए हैं। कल मौसम खराब होने की वजह से वो नहीं पहुंच पाए थे, लेकिन आज देखिएगा नंदी की पूजा कर रहे हैं, बाबा kedarnath के दर्शन किए हैं। और देखिए ये तस्वीर आप देखिएगा, जो वहां साधु संत जो वहां के पुरोहित हैं वो उनको माला पहनाकर उनका स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। ये देखिए cm yogi का welcome हो रहा है, तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं। उनको तमाम चीजें भेंट की जा रही हैं वहां के जो पुरोहित हैं उनकी तरफ से। ये देखिए नंदी के साथ आप देख सकते हैं अपनी तस्वीर खिंचाते हुए cm yogi केदार के दरबार पर हैं। cm yogi, आप तस्वीरें देखिएगा, बद्रीनाथ के दर्शन किए, आज kedarnath के दर्शन किए हैं। ये तस्वीरें और देखिए काफी समय व्यतीत कर रहे हैं वो। खास बात यह है काफी समय व्यतीत कर रहे हैं और फोटो सेशन बहुत चल रहा है, हर कोई उत्साहित है cm yogi के साथ फोटो खिंचाने के लिए। आप देखिए तस्वीरों में तो cm yogi पहुंचे हैं, लोग उत्साहित हैं, आप देख सकते हैं, और सभी का अभिवादन करते हुए cm yogi adityanath. लोगों में उत्साह होता है और खासकर देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, ये उनकी खासियत है, इतने मशहूर इतने पॉपुलर हैं कि अब चुनावी जनसभाओं में भी उनकी भारी डिमांड होती है। और अब वो ऐसे धार्मिक स्थल पर पहुंचे जहां लाखों लोग आए हुए हों, तो उनकी एक झलक पाने के लिए आप देख सकते हैं किस तरह उत्साहित नजर आ रहे हैं लोग।
ये तस्वीरें आप देखिए, जो तीर्थ पुरोहित हैं उनको बुलाकर उनके साथ अब फोटो खिंचाया जा रहा है और हर कोई उत्साहित है उनको अब भेंट देने के लिए। देखिए उनको भेंट दी जा रही है और जो आप देख सकते हैं तस्वीरों में। तो बाबा केदार के दरबार पर सीएम योगी। मध्य क्षेत्र परिषद की बैठक, हालांकि आपको बता दें तीन दिन का दौरा था और तीन दिन के दौरे पर ये अभी थोड़ी देर पहले की तस्वीरें जब वो हेलीकॉप्टर से उतरे थे तो वहां उनके welcome के लिए भी लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। ये उनका हेलीकॉप्टर जब लैंड किया था kedarnath में, उस समय की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। और थोड़ी देर पहले की ये तस्वीरें हैं जब सीएम योगी kedarnath पहुंचे। मौसम खुला हुआ है, हालांकि कल मौसम खराब होने की वजह से उनका दौरा नहीं हो पाया था क्योंकि कल उन्हें kedarnath आना था, फिर बद्रीनाथ जाना था, लेकिन फिर वो बद्रीनाथ चले गए। बद्रीनाथ में उन्होंने पूजा किया, सुबह भी बद्रीनाथ में पूजा अर्चना की, इससे पहले कल भी उन्होंने पूजा अर्चना की। आज kedarnath पे पहुंचे, kedarnath में भी उन्होंने पूजा की। आपने देखा कि किस तरह का उत्साह है लोगों में। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये तस्वीरें, ये ये जगह है kedarnath. बहुत सारे लोग, आप लाखों लोग ऐसे हैं जो अभी हमें देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, आप इन जगहों पर गए होंगे, आपको भी आपकी अपनी यादें ताजा हो रही होंगी कि ये वो जगह है जहां सीएम योगी जहां पहुंच रहे हैं, कि तो ये वो जगह है जहां हम भी गए हैं। तो शायद इन तस्वीरों को देखकर आपको भी ये कुछ याद आ रहा होगा। तो उत्साह की तस्वीरें आप सोचिए सीएम योगी के लोगों में कितना क्रेज है सीएम योगी को लेकर। ये देखिए नंदी की पूजा करते हुए आप देख सकते हैं, पूजा कर रहे हैं ये नंदी को। ये देखिए उन्हें दूध चढ़ाया, दुग्ध अभिषेक किया, ये आप देखिएगा। भगवान शिव की सवारी है नंदी। और हमेशा जब आप देखेंगे तो kedarnath धाम की ये तस्वीर है, सीधी तस्वीर है, पूजा अर्चना की तस्वीर है। सीएम पूजा करते हुए नजर आएंगे आपको।
उत्तराखंड सीएम योगी की आपको पता है कि जन्मभूमि भी है, उनका परिवार यहीं रहता है। हालांकि वो सिर्फ अभी लंबे वक्त से जब से वो सीएम बने एक बार वो अपने परिवार से मिले हैं, अपनी बहनों से मिलने आए थे। हालांकि आपको याद होगा कोरोना काल में उनके साथ जो स्थिति रही उस समय भी वो घर पर नहीं पहुंच पाए थे। लेकिन तीन दिन का दौरा, पहले दिन सीएम आवास में पहुंचे, वहां पर उनका welcome हुआ, शानदार welcome हुआ। उसके बाद दर्शकों को बता दें मध्य क्षेत्रीय परिषद की जो कल बैठक थी उसमें हिस्सा लिया। उसके बाद वो बद्रीनाथ के लिए रवाना हो गए। आना kedarnath था लेकिन मौसम खराब होने की वजह से वो नहीं आ पाए। फिर बद्रीनाथ में पूजा अर्चना की। आज बद्रीनाथ से रवाना हुए सुबह और फिर kedarnath पहुंचे और kedarnath दर्शन करेंगे। और kedarnath के दर्शन करने के बाद आपको बता दें कि अब सीएम योगी फिर लखनऊ के लिए रवाना हो जाएंगे। तीन दिवसीय उनका दौरा पहुंचा रहा है, तीन दिन के दौरे पर रहे हैं और पूजा अर्चना kedarnath केदार बाबा की पूजा करते हुए। ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अब पूरा भ्रमण करके पूरे परिसर का, जो kedarnath धाम का जो पूरा परिसर है, केदार बाबा मंदिर का जो परिसर है, उसका भ्रमण करने के बाद आपको बता दें कि अब सीएम yogi adityanath यहां से निकलेंगे। ये तस्वीरें आप देखिएगा, सीधी तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं।